हेलो स्टूडेंट्स, आज के स्लाइड्स में हम देखने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट ANTIDOTES जो कि आने वाले SGPGI के एग्जाम्स या फिर PGI के एग्जाम्स में डायरेक्टली आपसे पूछे जाएंगे और एक ना एक या एक दो मार्क्स के ज़रूर ANTIDOTES पूछे जाते हैं, तो हमेशा सारे ANTIDOTES आपको याद रहने चाहिए। चलिए बात करते हैं। सबसे पहले काफ़ी बार पूछा गया है ऑर्गेनोफॉस्फेट्स का एंटीडोट क्या होता है बच्चे, एट्रोपिन। आप याद रखेंगे इसमें भी ओ आ रहा है, इसमें भी ओ आ रहा है और एट्रोपिन में भी ओ है। याद रखना ऑर्गेनोफॉस्फेट्स का जो एंटीडोट है वो एट्रोपिन है। ओ से आप रिमाइंड कर सकते हैं, O for organophosphates and O for atropine. Okay, ये याद करने का तरीका है, प्लीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेंजोडाइजेपिन का। बेंजोडाइजेपिन का बच्चे अभी तक पूछा तो नहीं है, लेकिन one of the important point है, आपको याद रखना है। फ्लूमाजेनिल होता है एंटीडोट बेंजोडाइजेपिन्स का। नेक्स्ट जो आता है बच्चे, ये मैं नेक्स्ट कलर से मार्क करता हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पिछले एग्जामिनेशन में पूछा गया है। कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग के लिए हम क्या देते हैं एंटीडोट, हाइपरबेरिक ऑक्सीजन या फिर 100% ऑक्सीजन। उस पेशेंट को 100% ऑक्सीजन दी जाती है या फिर हाइपरबेरिक ऑक्सीजन दी जाती है अगर उस व्यक्ति को कार्बन मोनोऑक्साइड की पॉइजनिंग हुई है तो। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ये पॉइंट नहीं भूलिएगा, organophosphate, carbon monoxide poisoning. Okay, next is, next is about iron. तो आयरन का एंटीडोट क्या होता है बच्चे, डी फोरक्सामाइन। याद रखिएगा डी फोरक्सामाइन किसका होता है, आयरन का। नेक्स्ट है मेथेनॉल। मेथेनॉल का क्या होता है, एथेनॉल। तो आपको ये ऐसे याद रह जाएगा, मेथेनॉल सिमिलर, अ, लाइक, अ, टर्म्स है एथेनॉल। ओके, सो ये प्लीज़ इनको याद करिएगा। आइसोनियाजिड है, next one is isoniazid. Isoniazid के लिए हम क्या देते हैं, पायरिडॉक्सिन। आपको पता होगा आइसोनियाजिड पेरिफेरल न्यूराइटिस करता है, इसलिए उसको विटामिन बी सिक्स या फिर पायरिडॉक्सिन दी जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार रिपीटेडली ये अलग-अलग एग्जाम्स में पूछी गई है पहले भी। देखिए लिथियम टॉक्सिसिटी, अगर किसी को लिथियम टॉक्सिसिटी हो गई है तो उस व्यक्ति का करवाते हैं हीमोडायलिसिस। लिथियम का नॉर्मल वैल्यू भी याद रखिएगा, कई बार पूछी गई है, 0.6 टू 1.2 हम कहते हैं, काफ़ी बार पूछी गई है। और अगर इससे ज़्यादा आ रही है वैल्यू तो आप व्यक्ति का क्या कराएंगे, हीमोडायलिसिस। लिथियम टॉक्सिसिटी में आप क्या कराएंगे, हीमोडायलिसिस। और ये भी देख लीजिएगा, जब लिथियम टॉक्सिसिटी होती है तो बच्चे उसमें जो पहला साइड इफेक्ट आएगा बच्चे को, सॉरी पेशेंट्स को, पेशेंट को डायरिया देखने को मिलेगा। तो अगर व्यक्ति में डायरिया देखने को मिल रहा है, जिस व्यक्ति में लिथियम चल रही है प्रोफ्यूज डायरिया, तो आप समझ जाइए कि पेशेंट को लिथियम की टॉक्सिसिटी हो सकती है। फार्मा के लेक्चर्स में हम ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। अभी तो आप ANTIDOTES में ध्यान रखिए। अगर वो पूछे आपसे कि लिथियम का एंटीडोट क्या होता है तो आंसर जाएगा हीमोडायलिसिस। नेक्स्ट है ओपोइड्स। ओपोइड्स का बेटे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओपोइड्स का जो एंटीडोट होता है वो होता है नेलेक्सोन, एसिटामिनोफेन, एसिटामिनोफेन या फिर पैरासीटामोल, वो पूछ लेगा पैरासीटामोल या फिर एसिटामिनोफेन का एंटीडोट क्या होता है? एन एसिटाइल सिस्टीन, काफ़ी बार पूछा गया है। ये सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं हर एग्जाम्स में, इसलिए प्लीज़ इनको तो याद करके जाइएगा। नेक्स्ट है एट्रोपिन। एट्रोपिन का बहुत बार पूछा गया है, फाइजोस्टिग्मिन या फिर पिलोकार्पिन। एट्रोपिन, और एट्रोपिन होता किसका है? ऑर्गेनोफॉस्फेट्स का। और एट्रोपिन का कौन होता है? फाइजोस्टिग्मिन या फिर पिलोकार्पिन। नेक्स्ट है हिपेरिन। हिपेरिन का तो I don't know कितनी बार एग्जाम से पूछा गया है, multiple times. Protamine sulphate, protamine sulphate किसका एंटीडोट है? हिपेरिन का। नेक्स्ट है वॉरफरिन के लिए आप क्या देते हैं बच्चे? विटामिन के। ये क्वेश्चन भी दोनों पूछे जाते हैं, हिपेरिन का प्रोटामाइन सल्फेट एंड वॉरफरिन का विटामिन के, काफ़ी बार पूछे गए हैं। नेक्स्ट है अगर किसी को इंसुलिन ओवरडोज हो जाए तो इंसुलिन ओवरडोज में हम उस व्यक्ति को 25% ग्लूकोज या फिर 50% ग्लूकोज देंगे, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है मैग्नीशियम सल्फेट की टॉक्सिसिटी। अगर आप मॉस भी सॉल्व करेंगे तो इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। एक दिन मैं आपको एक लेक्चर में ये बताऊंगा मैग्नीशियम सल्फेट की टॉक्सिसिटी के बारे में। आप अभी याद रखिए कि मैग्नीशियम सल्फेट MgSO4 अगर इसकी टॉक्सिसिटी हो जाती है तो हम एंटीडोट में देते हैं calcium gluconate. Very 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 important, बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है स्नेक बाइट में क्या यूज करेंगे? सो स्नेक बाइट में यूज करेंगे snake antivenom, snake antivenom. Okay, next है डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी। डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी काफी बार पूछा गया है। डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी में आप क्या देंगे? डिजॉक्सिन इम्यून फैब। एंटीडोट कौन सा है? Digoxin immune fab. Next है ट्रीटमेंट ऑफ मोस्ट पॉइजन। ज़्यादातर जो पॉइजनिंग की कंडीशन होती है उनका ट्रीटमेंट क्या होता है? उसको यूनिवर्सल एंटीडोट भी कहा जाता है। उत्तर जाएगा एक्टिवेटेड चारकोल। काफ़ी बार पूछा गया है कि ज़्यादातर जो पॉइजनिंग होती है उस पॉइजनिंग में क्या दिया जाता है? आंसर जाएगा एक्टिवेटेड चारकोल। नेक्स्ट हमारे पास आता है ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन का एंटीडोट देखिए बच्चे, एटोसिबेन। एटोसिबेन किसका एंटीडोट है? ऑक्सीटोसिन, याद रखिएगा। आर्सेनिक, गोल्ड या फिर इनऑर्गेनिक मरकरी पॉइजनिंग के लिए क्या दिया जाता है? डाइमर कैप्रोल, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है रोडेंटिसाइड, रैट पॉइजन के लिए क्या देते हैं? Vitamin K one. Okay, antidote of cyanide toxicity. Cyanide toxicity के केस में जो एंटीडोट होता है डाइकोबाल्ट एडिटेट। बोट्यूलिज्म में क्या दिया जाता है? बोटुलिनम एंटीटॉक्सिन। धतूरा पॉइजनिंग काफी बार पूछा गया है, ये गलत मत करिएगा। धतूरा पॉइजनिंग में क्या देंगे आप? फाइजोस्टिग्मिन।
Iron poisoning very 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 important. Iron poisoning मैंने आपको पहले भी बताया, डी फोरक्सामाइन हम देते हैं आयरन पॉइजनिंग में। ओके, नेक्स्ट आता है अल्कोहल पॉइजनिंग में फोमिपिजोल। ये काफ़ी बार पूछा जा सकता है आने वाले एग्जाम्स में कि अल्कोहल पॉइजनिंग में आप क्या देंगे, fomepizole. Next is naloxone. Naloxone के लिए तो ओपिऑइड पॉइजनिंग, ठीक है, नेलेक्सोन के लिए हमने आपको बताया भी था, मॉर्फिन के लिए प्रोटामाइन सल्फेट यूज करते हैं, ठीक है। नेलेक्सोन के लिए क्या कह रहा है, opioid poisoning, oh sorry opioid poisoning में देते हैं नेलेक्सोन, ये मैं कहना चाह रहा हूँ इस लाइन में। ओके, सो ओपिऑइड पॉइजनिंग के लिए हम क्या देंगे, नेलेक्सोन। नेक्स्ट है oral hypoglycaemic agent. Oral hypoglycaemic agent जो होते हैं मेटफॉर्मिन वगैरह, उनके लिए हम क्या देते हैं, ऑक्टीरोटाइड, ऑक्टीरोटाइड याद रखिएगा। Next is anticholinergic toxicity, बहुत बार पूछा गया है, very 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 important question. Anticholinergic toxicity में हम देते हैं फाइसोस्टिग्मिन, याद रखिएगा, एंटीकोलिनर्जिक टॉक्सिसिटी में फाइसोस्टिग्मिन। एस्पिरिन टॉक्सिसिटी में क्या दिया जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार पूछा गया है ये क्वेश्चन भी कि एस्पिरिन टॉक्सिसिटी में या एस्पिरिन पॉइजनिंग में क्या देंगे, sodium, sodium bicarbonate, sodium bicarbonate. Next is methotrexate poisoning में क्या देंगे, ल्यूकोवोरिन, ल्यूकोवोरिन मेथोट्रेक्सेट पॉइजनिंग में, क्योंकि हमने पढ़ा है कि मेथोट्रेक्सेट क्या कर देता है, फॉलिक एसिड की एब्जॉर्प्शन को रोक देता है। ओके, सो ल्यूकोवोरिन कैल्शियम दिया जाता है, ये बात भी हमने पहले स्लाइड में डिस्कस करी है, तो याद रखिएगा मेथोट्रेक्सेट पॉइजनिंग के लिए leucovorin. Next is beta blocker. अगर बीटा ब्लॉकर पॉइजनिंग हो गई है तो हम देते हैं ग्लूकागन। प्लीज याद रखिएगा सारे के सारे ANTIDOTES, बीटा ब्लॉकर में ग्लूकागन। और लास्ट आता है calcium channel blocker. Calcium channel blocker में जो एंटीडोट होता है वो होता है कैल्शियम ग्लूकोनेट। भूलना नहीं, ये क्वेश्चन बहुत रिपीटेडली पूछा जाता है कि कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के लिए हम एंटीडोट क्या देंगे। तो ये 32 ANTIDOTES मैंने आपको बताए हैं, प्लीज़ इन 32 ANTIDOTES को याद रखिएगा। अगर ये 32 ANTIDOTES आपको याद हैं तो आप ये मान लीजिए हर एग्जाम्स में 1 से 2 मार्क्स जो आपके हैं वो कंफर्म है, ठीक है। तो ये 32 आपको जो ANTIDOTES हैं ये नहीं भूलने हैं, है ना। और एंड हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट स्लाइड के साथ। तब तक आप प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड हो सके तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको वीडियोस कैसी लग रही हैं। Thank you.